दोस्तों, यदि आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में शुरुआत से serial wise step by step कार्य करना सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के माध्यम से बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं। इसके लिए आपको मेरे चैनल पर जाना होगा, फिर जाना होगा प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मेरे चैनल की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएँगी। उनमें एक प्लेलिस्ट होगी जिसका टाइटल होगा learn Tally Prime serial wise. इस प्लेलिस्ट पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको मेरी वीडियोस के थंबनेल्स होने लगेंगे। थंबनेल पर ऊपर ही hashtag one, hashtag two, hashtag three इस तरह से सीरियल लिखा हुआ मिल जाएगा। आपको हैशटैग वन से प्रारंभ करना है, सीरियल से आगे की वीडियो देखना है तो आप बहुत ही आसानी के साथ Tally Prime सॉफ्टवेयर में शुरुआत से सीरियल वाइज कार्य करना सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने जाएँगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज हम सीखेंगे हमारी जो भी क्रेडिटर पार्टियाँ हैं, जो भी डेटर्स पार्टियाँ हैं, उनको बिल वाइज मेंटेन हम किस तरह से करेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में। बिल वाइज मेंटेन का मतलब ये होता है दोस्तों कि रमन ट्रेडर्स हमारी कंपनी है और इसमें हम क्या करते हैं, उधार परचेज करते हैं और उधार सेल भी करते हैं। अब हम जिन पार्टियों से उधार में परचेज करते हैं तो फिर उसके बाद हमको उसका पेमेंट भी देना होता है। तो एक तरीका तो ये होता है कि हम परचेज करते जाते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी क्रेडिटर पार्टी से मैंने छह इनवॉइसेस ले लिए, है ना, और उसके बाद हम उनको पेमेंट भी करते हैं। तो पेमेंट करते समय हम इनवॉइस वाइज पेमेंट नहीं करते, बिल वाइज पेमेंट नहीं करते, हम पेमेंट करते जाते हैं। उसके बाद छह महीने में या साल भर में हम ये देख लेते हैं कि हमने टोटल इनसे उधार परचेज कितनी की, उसका अमाउंट कितना है और कितना अमाउंट हम इनको पे कर चुके हैं और उसके बाद कितना अमाउंट इनका हमारे ऊपर निकल रहा है जो कि हमको पेमेंट कर रहा है। इसी तरह से हमारी जो डेटर्स पार्टियाँ होती हैं उनको भी हम सेल करते हैं। सेल करते समय उनको इनवॉइस देते हैं और जो पैसा वो हमको उस इनवॉइस के अगेंस्ट पेमेंट करते हैं, हमें देते हैं, हम रिसीव करते हैं उनसे, तो वो भी हम इसी तरह से मेंटेन करते रहते हैं। तो बिल वाइज मेंटेन नहीं होता यहाँ पर, यानी हमको ये पता नहीं चलता कि कितने बिल हैं उनका हम पेमेंट दे चुके हैं या जो हमारी डेटर्स पार्टी है उनको हमने कितने बिल दिए हैं और कितने बिल के पेमेंट हमारे पास आ चुके हैं, है ना। तो ऑन अकाउंट वो सारा कार्य होता है, लेकिन बिल वाइज मेंटेन किस तरह से करेंगे वो आज की वीडियो में हम जानेंगे। बिल वाइज मेंटेन का मतलब ये होता है दोस्तों कि हमारी कोई क्रिएटर पार्टी है, उसने हम उससे हमने एक इनवॉइस लिया, है ना, और उस इनवॉइस लेने के बाद हमने एक इनवॉइस उनसे और ले लिया। तो जब हम पेमेंट करेंगे तो पेमेंट करने के बाद हम क्या करेंगे, पहले इनवॉइस के अंतर्गत उस, उस पेमेंट को एडजस्ट कर देंगे, है ना, और जब वो वाला बिल, पहला वाला बिल जो है पूरा चुकता हो जाएगा, उसके बाद हम अगले बिल में पेमेंट करेंगे, है ना, उसमें एडजस्ट करेंगे। तो बिल वाइज मेंटेन आपको कैसे करना है वो आज की वीडियो में बताएँगे, है ना। और बिल वाइज मेंटेन मेंटेन करना इसलिए भी जरूरी होता है कि आपकी जो क्रेडिटर पार्टियाँ हैं वो जो आपको इनवॉइस देती हैं, तो इनवॉइस देने के साथ साथ वो आपसे शर्त भी लगा देती हैं कि इतने दिन के अंदर आपको पेमेंट करना है। तो वो भी यदि आपको मेंटेन करना है कि कितने दिन में हम इसको पेमेंट करना है ये भी देखना है, है ना, तो वो भी आप बिल वाइज मेंटेन करेंगे तभी आप ये कार्य कर पाएँगे। तो चलिए आज जानते हैं कि किस तरह से आपकी जो भी क्रेडिटर पार्टी हैं जिनसे कि आप उधार परचेज करते हैं, जो भी आपकी डेटर्स पार्टी हैं जिनको कि आप उधार में सेल करते हैं, उनको बिल वाइज मेंटेन किस तरह से करेंगे।
गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेनू है दोस्तों, और यहाँ से अगर आपको आपकी जो भी क्रिएटर पार्टियाँ हैं, डेटर्स पार्टियाँ हैं, उनको बिल वाइज मेंटेन करना है तो एक फीचर को आपको यहाँ पर इनेबल करना होता है। उसके लिए दोस्तों आपको गेटवे ऑफ Tally पर जब आप हो तब आपको F11 press करना है कीबोर्ड से। F11 press करेंगे तो आप आ जाएँगे कंपनी फीचर में, और यहाँ पर कंपनी फीचर में जब आप देखेंगे तो अकाउंटिंग फीचर के अंतर्गत आपको यहाँ पर एक फीचर मिलेगा इनेबल बिल वाइज एंट्री। इसको दोस्तों आपको यस रखना है। यदि ये नो है तो फिर आप अपनी क्रिएटर डेटर पार्टियों के लेजर को बिल वाइज मेंटेन नहीं कर पाएँगे ना। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि यहाँ पर कंपनी फीचर में आना है और उसके बाद इनेबल बिल वाइज एंट्री इसको यस करते हुए आपको एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है ना। पहला कार्य आपका ये हो गया। अब हमको क्या करना है, हम यहाँ पर एक उदाहरण लेते हैं अपनी क्रिएटर पार्टी यानी हमारी आकाश ट्रेडर्स एक क्रिएटर पार्टी है, है ना, उससे जो भी हम उधार परचेज करेंगे तो बिल वाइज हम उसको मेंटेन करना चाहते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम चलते हैं क्रिएट में, क्योंकि आकाश ट्रेडर्स के नाम से हम यहाँ पर एक लेजर क्रिएट करेंगे और लेजर क्रिएट करते समय आपको किस तरह से उस लेजर को बिल वाइज मेंटेन करना है वो भी बताएँगे। क्रिएट पर मैंने सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया और यहाँ पर लेजर क्रिएट करना है तो लेजर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया। यहाँ पर डाल देते हैं आकाश ट्रेडर्स, क्योंकि हम आकाश ट्रेडर्स का लेजर क्रिएट करने जा रहे हैं। अंडर में रखेंगे हम सन्ड्री क्रिएटर ग्रुप के अंतर्गत, ठीक है ना। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर अंडर में हमने सन्ड्री क्रिएटर ग्रुप रखा और एंटर प्रेस किया तो देखिए हमारा कर्सर आ गया maintain balance bill by bill. तो इसको दोस्तों आपको यस करना है, क्यों? क्योंकि आकाश ट्रेडर्स जो हमारी पार्टी है, क्रिएटर पार्टी है, इसको हम इसके लेजर को maintain balance bill by bill हम रखना चाहते हैं तो आपको इसको यस करना है। अब दोस्तों यदि लेजर क्रिएट करते समय आपने सन्ड्री क्रिएटर ग्रुप में किसी पार्टी को रख दिया है और maintain balance bill by bill यदि यहाँ पर आपको शो नहीं हो रहा है ये वाला फीचर, ये वाला ऑप्शन, तो इसके लिए दोस्तों आपको F12 press करना होगा कीबोर्ड से। F12 जैसे ही प्रेस किया हमने कीबोर्ड से तो देखिए यहाँ पर आपको कॉन्फ़िगरेशन में एक फीचर मिलेगा maintain balance bill by bill. इसको दोस्तों आपको यस रखना है। जब आप इसको यस कर देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे तभी आपके में यहाँ पर maintain balance bill by bill option होगा, फीचर्स होगा और तभी आप इसको यस करके किसी भी पार्टी को maintain balance bill by bill रख सकते हैं, ठीक है ना। तो हमने इसको कर दिया यस और वहां की जो भी डिटेल है, जिस तरह से आप नॉर्मल लेजर, लेजर क्रिएट करते हैं उसी तरह से आप इस लेजर को भी क्रिएट कर लेंगे, ठीक है ना। अब ये हमने आकाश ट्रेडर्स का लेजर क्रिएट कर लिया। एस्केप की प्रेस करके हम आ जाते हैं बाहर, है ना। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले F11 press करके कंपनी फीचर में जाना है और वहां पर इनेबल बिल वाइज एंट्री को यस करना है और उसके बाद लेजर क्रिएट करते समय आपको maintain balance bill by bill इसको यस करना है, जिससे कि इससे संबंधित फीचर आपके लेजर में आ जाए और आप उसको यस करके maintain balance by bill party को कर पाए, ठीक है ना। ये काम हमने सीख लिया। अब यहां से हम चलते हैं वाउचर एंट्री में। वाउचर्स को सिलेक्ट करके मैंने यहाँ पर एंटर प्रेस कर दिया, F2 press कर देते हैं। हम जो परचेज करने जा रहे हैं उसकी एंट्री करने जाते हैं। 31 मई को हम दोस्तों यहाँ पर परचेज करने जा रहे हैं, तो जो भी सप्लायर का इनवॉइस नंबर है वो हम यहाँ पर डाल देते हैं।
पार्टी हमारी है आकाश ट्रेडर्स, जिसके की लेजर को हमने बिल वाइज मेंटेन किया है, ठीक है ना? परचेज कर दिया और जिस तरह से आप नॉर्मल परचेज करते हैं उसी तरह से आपको परचेज यहाँ पर करनी है। तो जो भी प्रोडक्ट हो आपके वो प्रोडक्ट आप लगा लेंगे। मेरे जो भी प्रोडक्ट है मैं उन प्रोडक्ट को लगाकर यहाँ पर और C G S T S G S T मैंने इस जगह कर दिया, तो सतासी हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का अमाउंट हो गया, ठीक है ना। अब हमने क्या किया था, आकाश ट्रेडर्स को बिल वाइज मेंटेन किया था। यहाँ पर मैंने एंटर प्रेस किया और एंटर प्रेस किया तो देखिए यहाँ पर बिल वाइज डिटेल का हमारे सामने यहाँ पर फीचर आ गया। यहाँ पर देखेंगे तो आपके सामने विंडो खुलकर आ जाएगी। ये है बिल वाइज डिटेल्स, ठीक है ना। दोस्तों यदि आप परचेज या सेल की एंट्री कर रहे हो और जिस पार्टी को आपने बिल वाइज मेंटेन किया हुआ है उसके बाद भी यदि आपके में इस तरह का यहाँ पर स्क्रीन नहीं आती है तो दोस्तों इसके लिए भी दोस्तों आपको एक सेटिंग करनी होगी। यहीं से आपको F12 प्रेस करना होगा और F12 प्रेस करने के बाद आप आ जाएँगे यहाँ पर use default bill wise details for bill allocation. इसको दोस्तों आपको नो करना है। यदि आप इसको यस रहने देंगे तो फिर जो हमारे सामने स्क्रीन आ रही थी वो आपके सामने नहीं आएगी, ठीक है ना। तो आपको इसको नो कर देना है, किसको, use default bill wise detail for bill allocation. यदि आप उसको चाहते हैं, नहीं चाहते हैं तो आप इसको यस कर देंगे। तो हमको चाहना है तो हम क्या करेंगे, use default bill wise details for bill allocation को मैंने नो करके और इसको कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके एक्सेप्ट कर लिया, तो ये आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब ये क्यों आ रहा है, क्योंकि आकाश ट्रेडर्स को हमने बिल वाइज मेंटेन किया था। अगर हम नहीं करते उसको बिल वाइज मेंटेन तो ये फीचर इस जगह पर नहीं आता, ये जो सामने हमारे सामने आ रहा है इस तरह का फॉर्म वो नहीं आता। अब यहाँ पर बिल वाइज डिटेल्स आ गया और यहाँ पर देखेंगे तो by default new reference select होकर आ गया, क्योंकि हम परचेस करने जा रहे हैं या सेल करने जाएँगे तो न्यू रेफरेंस से बिल ही तो देने, बिल ही तो हम लेने जा रहे हैं, उसी की तो एंट्री कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमको न्यू रेफरेंस ही रखना है, ठीक है ना, और एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर डबल जीरो वन टू यानी बारह नंबर यहाँ पर आ गया, यानी जो हमारा ये सप्लायर का इनवॉइस नंबर है वो यहाँ पर आ जाएगा। आप चाहें तो इसको मैनुअली कुछ और भी कर सकते हैं, जैसे कि हमारा परचेज का नंबर दो नंबर है, आप चाहें तो दो भी डाल सकते हैं, उससे पहचान करनी तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बाई डिफॉल्ट ये सप्लायर इनवॉइस नंबर को इसने ले लिया और हम इसको ही रखते हैं ना, क्योंकि हमको इनवॉइस नंबर से ही इसको मेंटेन करना है। अब हमारा कर्सर आ गया due date of credit days. तो यहाँ पर जो परचेज का इनवॉइस हमने लिया है, यानी उधार हम परचेज कर रहे हैं, तो हमारी जो आकाश ट्रेडर्स पार्टी है उसने बोला कि हम ये इनवॉइस आपको उधार दे रहे हैं, इसका जो अमाउंट है वो आपको 10 दिन के अंदर पे करना है। तो हम यहाँ पर डालेंगे 10 डेज, यानी 10 दिन का हमको समय मिला है। जैसे ही मैंने 10 डेज डाला तो यहाँ पर 10 जून 2021 आ गया, यानी इकतीस मई दो, मई 2021 को हम ये इनवॉइस से परचेज करने जा रहे हैं और इसका जो अमाउंट है वो 10 दिन के अंदर हमको पे करना है, यानी 10 जून 2021 तक हम इसको पे करेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों हमको ये एंट्री कर लेनी है। इसके बाद एक एंट्री और करते हैं 1 जून में। 1 जून में आ गया और इनवॉइस नंबर है 18, आकाश ट्रेडर्स है, है ना। और इस जगह पर आ जाते हैं इनवॉइस, हम एक इनवॉइस, तीन इनवॉइस की एंट्री करके दिखाते हैं जिससे कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए।
अब देखिए यहाँ पर फिर न्यू रेफरेंस आ गया, अट्ठारह नंबर का रेफरेंस है, ये आ गया। और यहाँ मान के चलते आठ दिन हमको मिले हैं, तो यहाँ पर देखिए हमने डाल दिया एट डेज, तो नौ जून 2021 तक हमको इसको पेमेंट करना है। इसके बाद तीसरा इनवॉइस है, उसकी भी हम एंट्री कर लेते हैं दो जून में, और ये है तेईस नंबर का इनवॉइस, मैंने इस जगह पर डाल दिया। आकाश ट्रेडर्स को मैंने यहाँ पर ले लिया, और यहाँ पर जो भी हमारा स्टॉक आइटम है वो हम ले लेते हैं। और देखिए ये न्यू रेफरेंस आ गया, तेईस नंबर का है, और यहाँ पर मान के चलते हैं हमको पंद्रह दिन मिल रहे हैं इस इनवॉइस का पेमेंट करने के लिए, तो वो मैंने यहाँ पर कर दिया, सत्रह जून डेट आ गई, सत्रह जून तक हमको इसको पेमेंट करना है। अब ये तीन इनवॉइस की दोस्तों हमने क्या कर ली, एंट्री कर ली। अब एंट्री करने के बाद क्या होता है दोस्तों, हम उसको पेमेंट भी करना है, तो अब हम चलते हैं पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पर हम एफ फाइव प्रेस कर देते हैं, पेमेंट वाउचर को लेकर आते हैं। पहला पेमेंट जो है दोस्तों वो हम करने जाते हैं एक जून में, तो हमने यहाँ पर कर दिया एक जून, है ना। जिस भी डेट में आपको पेमेंट करना है उस डेट को आप इस जगह पर कर लेंगे। और अकाउंट में यदि आप कैश से पेमेंट करना चाह रहे हैं तो कैश का ledger लगा देंगे, बैंक से पेमेंट करने जा रहे हैं तो बैंक का ledger लगा देंगे। मैं यहाँ पर State Bank of India current account है उसके ledger से पेमेंट करने जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो मैंने State Bank of India current account का ledger लगा दिया और यहाँ पर पार्टी ले लेते हैं आकाश ट्रेडर्स। अब इनको दोस्तों हम सत्तर हजार रुपए का पेमेंट करने जा रहे हैं, कि मैंने सत्तर हजार इस जगह पर डाल दिया। अब देखिए Bill Wise maintain कर रहे हैं तो इसका फायदा ये है कि यहाँ पर जो भी पेमेंट आप करने जाएंगे तो पेमेंट करते समय जो भी एक जून तक जो भी पेमेंट, जो भी बिल हैं वो पेंडिंग है वो आपके सामने आ जाएंगे और किस बिल के अगेंस्ट में आपको पेमेंट करना है वो भी आप इससे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सत्तर हज़ार का पेमेंट करने जा रहे हैं, यहाँ पर अगेंस्ट रेफरेंस ही हमको रखना है क्योंकि हम किसी रेफरेंस के किसी बिल के अगेंस्ट ही पेमेंट करने जा रहे हैं, वो हमने यहाँ पर कर दिया। अब देखिए एक जून तक है ना, तीसरा जो हमने लिया था वो दो जून को लिया था, इसलिए इस जगह पर शो नहीं हो रहा है क्योंकि एक जून की तारीख में हम ये एंट्री करने जा रहे हैं। तो एक जून तक हमारे पास कितने पेंडिंग थे, दो यहाँ पर इनवॉइस पेंडिंग हो रहे हैं, बारह नंबर का इनवॉइस है और एक अट्ठारह इनवॉइस, अट्ठारह नंबर का इनवॉइस है। अब हम किस इनवॉइस के अंतर्गत ये पेमेंट करने जा रहे हैं, है ना, तो हम बारह नंबर का इनवॉइस है उसके अगेंस्ट ही पेमेंट करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने नेम में ले लिया बारह नंबर, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ये भी आ गया दस दिन के अंदर, यानी दस जून 2021 तक हम उसको पेमेंट करना था और हम एक जून को इसका पेमेंट करने जा रहे हैं। इस तरह से क्या हो रहा है कि जो Bill Wise maintain है वो होगा, है ना। और ऊपर भी आप देखेंगे तो यहाँ पर आ रहा है कि जो हम ये पेमेंट करने जा रहे हैं ये बारह नंबर का इनवॉइस है, अगेंस्ट रेफरेंस है, बारह नंबर के इनवॉइस के अंतर्गत करने जा रहे हैं। दस जून दो हज़ार इक्कीस तक हमको इसको पेमेंट करना था और सत्तर हज़ार रुपये हमने इसमें पेमेंट कर दिया। अब हम इस तरह से इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं, जो भी आपकी डिटेल है वो आप डिटेल यहाँ पर डाल देंगे। एक पेमेंट हमने कर दिया। अब दूसरा पेमेंट करने जाते हैं हम दो जून को, तो यहाँ पर दो जून कर देते हैं और State Bank of India current account से हम ये पेमेंट करने जा रहे हैं। आकाश ट्रेडर्स को मैंने इस जगह पर ले लिया, है ना। अब दोस्तों हम पेमेंट करने जा रहे हैं एक लाख रुपए का।
अब इससे क्या होगा कि पहला जो हमारा इनवॉइस था उसकी वैल्यू कितनी थी, सतासी हजार पाँच सौ रुपये, पाँच सौ बीस रुपये, सत्तर हजार हमने उसमें दे दिए तो सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपये निकल रहे होंगे उस इनवॉइस के। तो जैसे ही हम एक लाख रुपए यहाँ पर आगे करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपये हमारे उस इनवॉइस के अंतर्गत हो जाएंगे और वो इनवॉइस हमारा पे हो जाएगा। इसके बाद जो अमाउंट बचेगा एक लाख, एक लाख में से सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपये माइनस कर देंगे तो जो पेमेंट पैसा बचेगा वो क्या है, हमारा दूसरे इनवॉइस में एडजस्ट हो जाएगा। अब देखिए एक लाख रुपए का हम पेमेंट करने जा रहे हैं, ऐसे एंटर प्रेस किया तो यहाँ पर अगेंस्ट डिफरेंस आ गया। और देखिए अब दो जून मैंने डाल दिया था तो दो जून तक ये तीन इनवॉइस हमारे पेंडिंग थे, है ना। अब देखिए यहाँ पर बारह नंबर के इनवॉइस में सत्रह हजार, सत्तर हजार रुपए हम पेमेंट कर चुके थे तो बैलेंस भी शो हो रहा है, तीनों का बैलेंस भी शो होगा। अब देखिए इसका बैलेंस कितना शो हो रहा है, बारह नंबर के इनवॉइस का सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपए हमें पे करना है इस इनवॉइस के, है ना। तो यहाँ पर हम इसको सबसे पहले इसी को पे करते हैं, खत्म करते हैं। तो बारह नंबर मैंने यहाँ पर ले ली, सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपए उसमें हो गए। अब जो अमाउंट बचा है ना, फिर अगेन अगेंस्ट डिफरेंस में हमारा कर्सर आ जाएगा। अब जो पैसा बचा है एक लाख रुपए का हम पेमेंट करने जा रहे हैं, सत्रह हजार पाँच सौ बीस रुपए देने के बाद अब जो पेमेंट हम कर रहे हैं वो किससे अगेंस्ट करना चाहते हैं, किस इनवॉइस के अगेंस्ट करना चाहते हैं, तो हम करना चाहते हैं अट्ठारह नंबर इनवॉइस के अगेंस्ट। अट्ठारह नंबर मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब देखिए जो पैसा बचा था एक लाख रुपए में से बयासी हजार चार सौ अस्सी रुपए जो बचे थे वो इससे एडजस्ट हो गए, है ना, सेकंड इनवॉइस से, और अमाउंट पूरा खत्म हो गया एक लाख, तो अब अगेंस्ट डिफरेंस नहीं आएगा, है ना। और ऊपर भी आपको इस संबंध में डिटेल मिल जाएगी। और इस तरह से दोस्तों हम यहाँ पर जो भी डिटेल है वो डालते हुए एंट्री कर लेंगे, है ना। तो हमने तीन परचेज की एंट्री की और दो पेमेंट भी कर दिए। अब हम एस्केप की प्रेस करके आएंगे आकाश ट्रेडर्स के लेजर में और देखेंगे कि वो Bill Wise मेंटेन हुआ है या नहीं। इसके लिए दोस्तों जब कोई हम किसी पार्टी का लेजर देखना है तो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में जाते हैं, फिर जाते हैं अकाउंट बुक्स में और फिर जाते हैं हम लेजर में। लेजर में आ गए, आकाश ट्रेडर्स को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके और पूरा पीरियड हम यहाँ पर ले लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो दो परचेज मैंने की थी वो यहाँ पर शो रही, तीसरी परचेज ये शो रही है, तीन परचेज और दो जो पेमेंट दिए थे वो भी शो रहा है, है ना। और नीचे देखेंगे तो देखिए यहाँ पर एक लाख चौदह हजार चार सौ चालीस रुपए अभी हम इनको और देंगे, है ना। एक लाख सत्तर हजार रुपए की हमने परचेज की, एक लाख सत्तर हजार रुपए का हमने पेमेंट कर दिया है, दो लाख चौरासी हजार चार सौ चालीस रुपए की हमने उधार परचेज की थी, अब एक लाख चौदह हजार चार सौ चालीस रुपए हमें इनको देना है। ये तो पूरा फिगर इस जगह पर आ रहा है, लेकिन Bill Wise यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो Bill Wise यदि आपको देखना है तो उसके लिए दोस्तों साइड में एक बटन है, यहाँ पर लिखा हुआ है Bill Wise, या तो आप इसके पर क्लिक कर देंगे या इसकी जो की है F5, तो कीबोर्ड से आप F5 press कर देंगे तब भी आप Bill Wise देख सकते हैं। तो Bill Wise पर मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए यहाँ पर आ गया एक जून को 18 नंबर का इनवॉइस और 23 नंबर, 12 नंबर का इनवॉइस यहाँ से हट गया। क्यों? क्योंकि 12 नंबर का जो इनवॉइस था उसका टोटल अमाउंट जो भी था वो हम पे कर चुके हैं, है ना, तो वो यहाँ से हट जाएगा। यहाँ पर सिर्फ पेंडिंग अमाउंट आपको शो होंगे और पेंडिंग जो बिल है वो ही शो होंगे। इस जगह जब हम देख रहे हैं तो देखिए 12 नंबर का इनवॉइस भी हमने इनसे लिया था सतासी हजार पाँच सौ बीस रुपए का, ये देखिए, है ना। तो ये यहाँ पर शो नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि इसका हम पेमेंट कर चुके हैं। तो Bill Wise पर हमने यहाँ पर एंटर प्रेस, माउस क्लिक कर दिया। अब देखिए दो बिल यहाँ पर पेंडिंग है, अट्ठारह नंबर का और तेईस नंबर का। और यहाँ पर आएँगे तो ओपनिंग अमाउंट कितना था, अट्ठारह नंबर का इनवॉइस का जो टोटल अमाउंट ओपनिंग अमाउंट था बोला एक एक लाख इकतीस हजार दो सौ अस्सी रुपए, है ना। लेकिन क्या किया था हमने, एक लाख का जो पेमेंट किया था तो वो इसमें से एडजस्ट हो गया था। तो अब इस इनवॉइस का जो पेंडिंग अमाउंट है वो अड़तालीस हजार आठ सौ रुपए रह गया, है ना। तो यहाँ पर क्या है, बिल वाइज मेंटेन हो रहा है। एक बिल जिसका हम बारह नंबर का बिल था जिसका भुगतान हम कर चुके वो यहाँ से हट गया। अब हमें पता चल रहा है कि दो बिल का हमें और पेमेंट करना है, और जो दूसरा जो बिल था अठारह नंबर का वो उसमें हम कुछ पेमेंट कर चुके हैं। उस बिल का जो पेंडिंग अमाउंट है वो है अड़तालीस हजार आठ सौ रुपए। तो ये अड़तालीस हजार आठ सौ रुपए हमें इसके पे करने हैं। इसके बाद तेईस नंबर का इनवॉइस है, उसका पूरा का पूरा ओपनिंग अमाउंट है, उतना ही हमको पेंडिंग भी है क्योंकि इसमें हमने कुछ भी पेमेंट नहीं किया था। और टोटल देखेंगे तो एक लाख चौदह हजार चार सौ चालीस रुपए हमें इनको पेमेंट करना है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर बिल वाइज मेंटेन होता रहता है। और जब भी आपको किसी भी डेटर से क्रेडिटर पार्टी को बिल वाइज मेंटेन करना है तो आप इस तरह से करेंगे, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि किस बिल का हमको कितना समय मिला था, है ना, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस जगह पर चाहें तो आप अल्ट के साथ एफ वन प्रेस करके डिटेल भी देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए डिटेल भी शो रहा है, है ना, एक लाख इकतीस हजार दो सौ अस्सी रुपए, फिर बयासी हजार चार सौ अस्सी रुपए। इस तरह से आप यहाँ पर अल्ट के साथ एफ वन प्रेस कर देंगे तो आपको इस जगह भी सब कुछ शो हो जाएगा। यानी एक लाख इकतीस हजार दो सौ अस्सी रुपए इसका अमाउंट था अठारह नंबर बिल का, और जिसमें कि हमने पेमेंट कर दिया था बयासी हजार चार सौ अस्सी रुपए, इसलिए अड़तालीस हजार आठ सौ रुपए यहाँ पर पेंडिंग शो हो रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है ना। अब हम फिर इस जगह पर आ गए, कहाँ पर, लेजर में, जैसे शुरुआत में हम लेजर में आए थे उसी जगह पर आ गए। अब आपको ये देखना है कि किस बिल के लिए हमें कितना समय मिला था, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से फिर से बाहर से ही आपको बता देते हैं। जैसे आप लिस्ट ऑफ लेजर में आए, आकाश ट्रेडर्स को सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस कर दिया, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके पूरा पीरियड मैंने यहाँ पर ले लिया। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ये देखना है कि किस बिल के अगेंस्ट हमको कितना समय मिला था, तो यहाँ पर दोस्तों एफ ट्वेल्व आपको प्रेस करना होगा। एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे, कॉन्फ़िगरेशन में आ जाएँगे। कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद आपको यहाँ पर एक फीचर मिलेगा सो बिल वाइज डिटेल, है ना। इसको दोस्तों आपको यस करके और एंटर एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए हर इनवॉइस के साथ आपको ये भी पता चलेगा कि किस इनवॉइस के लिए आपको कितना समय मिला है, है ना। देखिए यहाँ पर इकतीस मई को हमने जो बारह नंबर का इनवॉइस लिया था वहां पर दस दिन का समय मिला है, क्योंकि हमने क्या किया था जब हमने एंट्री की थी ना तो वहां पर मैंने डाल दिया था हमने यहाँ पर कि हमको कितने सम, कितने दिन का समय मिला है ना, और उसकी डेट क्या है। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाला था दस दिन का समय, है ना, इस बिल में बारह नंबर का जो बिल था उसमें दस दिन का समय डाला था, तो ये देखिए दस दिन यहाँ पर शो हो गए, है ना। इसके साथ ही साथ अगला जो हमने इनवॉइस लिया था अट्ठारह नंबर, तो आठ दिन का इसमें हमारे लिए समय था, यानी आठ दिन हम इसमें और प्लस कर देंगे, एक जून से यानी आठ जून तक हमको इसको, आठ या नौ जून तक हमको इसको पे करना है, ठीक है ना। इसी तरह से आपको किसी भी इनवॉइस के अंतर्गत ये देखना है कि कितने दिन के अंदर हमको इसको पे करना है, तो वो आपको पता चल जाएगा, है ना। जिस तरह से यहाँ पर है दो जून को जो हमने परचेज की थी, है ना, तो वो पंद्रह दिन का हमको इसमें समय मिला है। तो इस तरह से आप ये भी देख सकते हैं डिटेल में, है ना।
अब हम फिर से आ जाते हैं यहीं पर आकाश स्टेटस में। तो दोस्तों इस तरह से जब भी आपको किसी भी पार्टी को Bill Wise maintain करना है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। इसी तरह से डेटर्स पार्टी को, कोई भी आपकी डेटर्स पार्टी है, जैसे कि हमारी यहाँ पर संजय ट्रेडर्स के नाम से एक डेटर्स पार्टी है, इसको भी मैंने Bill Wise maintain कर रखा है है ना। तो इस तरह से आपकी कोई भी पार्टी है, डेटर्स पार्टी है, तो उसको भी आप इसी तरह से Bill Wise maintain करेंगे जिस तरह से कि आपने क्रेडिटर पार्टी को Bill Wise maintain किया। अब यहाँ पर देखिए दो हमने इनको सेल की थी, हमारी संजय ट्रेडर्स है, इनको, इनके ledger को हमने Bill Wise maintain किया और दो सेल किए हैं ना, तो इनको भी हम Bill Wise जब यहाँ पर सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए Bill Wise भी यहाँ पर आ गया। ये दोनों ही अमाउंट इन पर हमारे पेंडिंग है, है ना, तीन नंबर का इनवॉइस और सात नंबर का इनवॉइस, और जिसका ओपनिंग अमाउंट जितना आ रहा है उतना ही पेंडिंग अमाउंट भी आ रहा है, क्योंकि इन्होंने हमें इनके अंतर्गत कोई भी पेमेंट नहीं किया है। और यहाँ पर ड्यू डेट भी आ रही है, यहाँ पर इनको एक अप्रैल 2021 को जो हमने इनको तीन नंबर का इनवॉइस दिया था उसमें हमने 30 दिन का समय दिया था, है ना, तो एक मई 2021 तक इनको पेमेंट कर देना था, लेकिन इन्होंने आज की डेट तक पेमेंट नहीं किया है, बत्तीस दिन इन्होंने ज़्यादा लगा दिए इसमें। इसी तरह से दो मई को हमने इनको इनवॉइस सात नंबर, सात नंबर इनवॉइस दिया था, है ना, उसमें भी हमने कोई पेमेंट इन्होंने हमको नहीं दिया है और एक जून 2021 तक इनको पेमेंट कर देना था। आज लास्ट, आज जो डेट है वो दो जून है, एक दिन इसमें भी इसमें ज़्यादा हो गया, इन्होंने अभी तक हमको कोई पेमेंट नहीं किया है। तो जब भी आपको पेमेंट करेंगे तो आप उसी तरह से जिस तरह से हमने जो हमारी क्रेडिटर पार्टी थी उसकी जब हमने एंट्री की थी उस समय जिस तरह से Bill Wise खुलकर आया था उसी तरह से हम उसको भी एडजस्ट कर पाएंगे, है ना। चलिए देख, देख, देख लेते हैं कि एंट्री, जैसे कि संजय ट्रेडर्स हमारी कंपनी है, हमारी जो डेटर्स फर्म है उसको मैंने यहाँ पर ले लिया और यहाँ पर हम चलते हैं एफ सिक्स में। एफ सिक्स में आके और हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रिसीव करने जा रहे हैं और संजय ट्रेडर्स हम यहाँ पर ले लेते हैं। पचास हज़ार रुपये रिसीव करेंगे, जैसे रिसीव करेंगे तो ये खुलकर आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर भी आपको इस डेट में एक अप्रैल तक में जितने भी पेंडिंग अमाउंट थे वो आ जाएंगे और इसमें आप इससे एडजस्ट कर लेंगे। और इसी तरह से आप जो भी आपकी डेटर्स पार्टी है उनको भी आप इसी तरह से Bill Wise maintain कर सकते हैं। Bill Wise में जाएंगे और Bill Wise में आने के बाद अल्ट के साथ एफ वन प्रेस, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके पूरा पीरियड ले लेते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ पर Bill Wise में जब आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा, देखिए एक लाख चालीस हज़ार सात सौ छब्बीस रुपये तीन नंबर के बिल के अंतर्गत हमें इनसे लेने थे, है ना। अब इसका पेंडिंग अमाउंट रह गया नब्बे हज़ार सात सौ छब्बीस रुपये, क्योंकि पचास हज़ार इन्होंने दे दिए हैं। तो इस तरह से आप डेटर्स पार्टी को Bill Wise maintain कर सकते हैं। आशा है आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।